बुद्मारी साथी क्लास आज हम पढ़ने वाले चैप्टर फर्स इंडीजर्स सबसे पहले इंडीजर्स होते क्या हैं इंडीजर्स आर्टा क्लेक्शन और फोल नंबर्स एंड नेगेटिव नंबर्स मतलब जब भी नंबर लाइन के हम बात करता हैं विसके इस साइड में लेट साइड में नेगेटिव नंबर्स होते हैं आज इडीजर्स के एडीजर्स के नहीं इडीजर्स के डिफर डिचेर्स होते हैं जैसे आपन Simply addition, subtraction, we are called a like करते हैं, वेकि उनको number line के कैसे करने हैं, आज अब वो सिखेंगे, सबसे पहरे addition के बाद करना है, integers का addition number line में कैसे होता है, अगर आपको 2 plus 3 add number line, number line के तो आप सबसे पहरे जहां पे आपको बोला जाना है, जैसे 2 plus 3 करना है, तो 2 से आप starting करोगे, और 3 times jump करोगे, जैसे यह आपने 2 से आपने starting करोगे, और आप कुछी बार जब करोगे, 3 times, 1, 2, 3, your answer will be 5, same करे से हम subtraction कर करते हैं, जैसे हमें 7 में से 4 minus करना है, number line के तो हम 7 में point पे जाएंगे, यह आपका 7 point, और यहां से पुछी direction में, यानिके reverse direction में jump करेंगे, इकितने times, 4 times, तो 1, 2, 3, 4, your answer will be 3, अब multiplication जो हम करते हैं, integers का, उसको करने के 2 steps है, फर्स step है, जैसे example है आपने पास, आपको 2 को मढ़ने करना है 3, तो आप first वाला number देखोगे कि आपका first वाला number क्या है, जैसे इस में first number 2 है, तो हम जो first number होता है, जो first step में जो first number होता है, उससे हम zero पे jump करते हैं, जैसे ये 2 है, इस example में जो आपको क्या हो रहा है, उसको first number 2 है, तो हमें two से zero पे count करना होगा, यानि ये jump चबना होगा, फिर ये चीज़ आने के बाद, आपका first step में हो second step क्या होता है, second step में हो, जब हम zero से starting होई है, वहाँ पे, हम jump करते हैं, इतने times जो second number है, और gap ही कितने की लेते हैं, जितना first number है, जैसे, zero से आपने start किया, gap कितने का लेता है, two का, तो zero, one, आप direct zero से नहां का होगा होगे, two के, और ये इतनी बाद पेना है, three titles के कि आपका second number क्या है, three, तो two into three, six होता है, और यहां से जब आप counting करोगे, jump करोगे, तो आपको पहने क्या है, six, तो ये तिनो operations होते हैं, जो integer में आप number line के two, दिखा सकते हैं, अब इनके अलादा, integers की कुछ properties होती हैं, जिनके दोन, उनके functions को और उनके operations को perform करते हैं, ज जैसे first property है, closure property, closure property का मतल है, कि अगर आप किसी भी integer को किसी दूसरे integer से multiply करोगे, तो जो आपका answer होगा, या जो आपका result आएगा, होपी कि आएगा, एक integer ही आएगा, इसी तरह एक cumulative property होती है, cumulative property में, आप एक integer को दूसरे integer से जब multiply करते हो, तो उसने जो इनके position होती है, अगर वो चेट ही हो जाती है, जैसे ही, यहाँ में आपने A को B से multiply किया, और यहाँ पर B को A से multiply किया, तो यह से जी चीज है, जैसे अगर आप 2 को 3 से multiply करते हो, और 3 को 2 से multiply करते हो, तो आपका answer स यहाँ में आता है, जो कि 6 है, यहाँ B और यहाँ में, तो वही property क्या होती है, cumulative property, associated property में आप A की operation को grouping करके कर रहे हो, means, A और B को जब आप multiply कर रहे हो, और C भी multiply की operation में ही है, लेकिन इस उनकी filtering हो रहती है, और यह अलग से multiply हो रहा है, और इधर यह अगर है और इन उनकी ग आपका तो रिजर्ट इस केस में और इस केस में है, यह सेम आता है, इसी तरह एडिस्क्योबिटर प्रापर्टी होती है, यहाँ में दो operation परफॉर्म होती है, यहाँ में single operation का multiplication का, यहाँ में multiplication का addition को रहे होनों के operation से, जब आप A नमर को मर्टिकाय कर दो, इनकी grouping operation से, तो आ बी प्रस सी के कोफेशं से हो, ठीक है, और यहाँ में A और B ये multiplication product से, C प्रापर होती है, तो इस केस में और इस केस में from T, same answer आता, same आएगा, यही क्या होती है, अधिस्क्योटेशन परफुर्म होती है, प्रिफ्ट प्रापर होती है, आपकी, multiplicative identity, multiplicative identity का मतल्या है, बढ़ तो आपका जो answer आता है, तो number खुदा आता है, for example, अगर आप 1 से मुझा आता है, तो आप का answer क्या आता है, एक, वो खुद ही आता है, जब तक आप उसे 1 से multiply करते है, last property is 0 property, 0 property में होता है, कि किसी number को अगर आप 0 से multiply करते हैं, तो उसका answer मिशा 0 ही आएगा, तो यह सारी properties आपको learn करते हैं, और जिकने लिए अपर शोर्म होते हैं, उन्में यह property use आता है, आप अपको प्रोटेक्ट करना सिखेंगे, कि integers के product किस तरीके सिखेंगे जाते हैं, जैसे आपको यह example दे रखा है, minus 6, multiply minus 7, multiply minus 9, तो आपको कैसे करें कि इसको first two numbers को पहले multiply तरीके, जैसे कि आप जानते हो, 6, 7 आपको नमता है, 42, लेकिन यहाँ पे minus का sign है, और यहाँ पे minus का sign है, तो जब हम minus into minus करते हैं, तो plus का number आता है, तो इसलिए जो 42 की तो हमों का product होगा, यह कैसा number होगा, यह positive number होगा, इसी तरीके से 42 को multiply करेंगे, हम बचे होए minus 9 से, क्योंकि इन दो का सो हमने perform के दिया था, सिर्फ यह बचा था, तो हमें इसको S के सी लिख दिया, जब हम इसके आगे perform करेंगे, तो 9 को 42 से multiply करेंगे, तो हमारा जो answer आएगा, वो minus का 58 आएगा, क्यूंकि 42 जो है, वो positive number है, और 9 जो है, वो negative number है, और जैसे के हमने 6 plus को पड़ा था, कि positive number को negative number से multiply करते हैं, तो आपका number कौन सा आता है, negative number मिलता है, तो हमारा answer क्या है का, minus का 351, इसी तरह से हम जब divide operation perform करते हैं, तो minus minus मिलके क्या हो जाता है, plus हो जाता है, जिससे हमारा पास example है, कि minus के 36 को, हमें 9 से, जब आप इसको fraction की form में लिखेंगे, तो minus minus मिलके क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, और 9 की table में, 9 मचल 9, 1 10 आता है, और 9 को जब 36 होता है, तो आपका जो final की answer आएगा, तो तो का है का हो रहा है, तो ये दोनों को फ़र्म करने के बाद में, आपके ये no answers आ रहा है, addition, subtraction और multiplication के बाद, इस type के question आता है, जहाँपे आपको ये जो लिखा होता है, इसको simplify करना होता है, तो आप इस solutions में क्या दो होगी, जहाँपे आपको different operations दे रखते हैं, तो आप board mass के according, इसे solve करते हैं, जैसे कि ये question दे रखता आता है, जब हमें, 29 minus bracket, 38 minus 30 brackets, फिल छोटा ब bracket 40 divided, ये पूरा लुटा आपको equation दे रखते हैं, तो आपको बाद मास के बता है, फिर हम पहले divide को form करेंगे, सिर्फ subtraction करेंगे, तो आप जब 9 को 3 से divide करोगे, तो आपका answer क्या आएगा 3, 3 आने के बाद में, आप इसको minus करोगे 6 में से, क्योंकि पूरा bracket solve होने के बाद भी ही दूसरी अपो फोटा होगे, तो जब आप इसको इधर से minus करोगे, तो यहाँ पे आपका 3 आपसा आएगा, और वो बादी चार्जीन को ऐसे कैसी लिख देंगे, यहाँ आपके एक curly bracket है जिसे आपको solve करना है, तो आप इस bracket में देखेंगे, एक minus है और एक divide है, तो बाद मास के आप कोड़िक हम करें, डिवाइड आपके divide करने के एक uniform जब 3 को 3 से divide करेंगे, तो मारा answer क्या आएगा? 1, अब इस curly bracket में 20-1 भी है, एक ही operation में जो एक uniform करना है, तो जब आप 20 में से 29 का 19, अब 29 माइनस का 19 है, तो आपको answer में क्या जाएगा? 10 आप जाएगा, तो ये जो questions है, ये simplify के आपने हैं, जाओके आपको different different operation दे रखे होता है, different different brackets